Hello everybody, welcome to chapter 2 of noun. जिसने हैशटैग 1 वाला Noun देखा है, ये वीडियो उन्हीं को समझ में आएगा। ये मैं स्पीड से पढ़ाऊंगा, जो पहले पढ़ाया था उसका क्विक रिवीजन है, जो आपने एक घंटे में पढ़ा था अब उसको अपन देखेंगे कितने में, 10 मिनट में। सबसे पहले बोलो क्या टॉपिक है, Noun. जैसे ही Noun खुला आपके दिमाग में जितनी चीजें मैं बोल रहा हूं उतनी आना चाहिए। सबसे पहले आपको क्या याद होना चाहिए, Noun की डेफिनेशन। ऐसे याद हो जाएगी, देखो मैंने आपके लिए लिख के रखी है। वो शब्द जिससे किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, जाति, पदार्थ, भाव या समूह का पता चले उसे संज्ञा कहते हैं। सेम डेफिनेशन इंग्लिश में भी आएगी, don't worry. Hindi में याद कर लो, व्यक्ति, वस्तु, स्थान, जाति, पदार्थ। एग्जाम्पल वगैरह सब है, जिसको पढ़ाया वो एक बार में समझ जाएगा, जिसको समझ में नहीं आ रहा पिछला वीडियो देख लो, वो पूरा बता देगा आपको डिटेल में। यहाँ पे शॉर्ट में बात करेंगे, व्यक्ति, वस्तु, स्थान, जाति, पदार्थ, भाव या समूह को बताएगा वो क्या कहलाएगा, noun. Same definition I am going to tell you, rather I am going to repeat the definition in English. Word that tells about a name of a person, place, things, feelings, collection, material are called noun. मतलब वो शब्द जो व्यक्ति, वस्तु, स्थान, वही वाली बात याद की, person, place, things, collection, material, ये भी क्या कहलाएगा, Noun. तो सबसे पहली चीज जो आपको Noun से पता हो जाना चाहिए देखते से ही, वो क्या है, definition. Name of a person, place, things, collection, material are called noun. Second topic खुलता है, जैसे ही आपने ये फर्स्ट वाला टॉपिक कंप्लीट किया, अब कौन सा टॉपिक खुलता है, सेकेंड टॉपिक। वो सेकेंड टॉपिक जो आपको Noun से पता चल जाना चाहिए। Noun में सबसे पहले क्या पता चली आपको, डेफिनेशन। अब आपको पता चल जाना चाहिए Noun कितने प्रकार का होता है। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। C M P S C, common जातिवाचक, मटीरियल पदार्थवाचक, प्रॉपर व्यक्तिवाचक, एब्स्ट्रैक्ट भाववाचक, कलेक्टिव समूहवाचक। हमने सबसे पहले डेफिनेशन पढ़ी, डेफिनेशन के बाद क्या पढ़ा, टाइप्स। डेफिनेशन क्या बोलती है, वो शब्द जिससे किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, जाति, पदार्थ, भावना, समूह का पता चले, संज्ञा। गोली मारो डेफिनेशन को। डेफिनेशन के बाद अगला बोलो टाइप्स, कितने प्रकार का, 5। ये ऐसे याद हो जाएगा। बोलो common, material, proper, abstract, collective. अरे कमाल कर दिया, जातिवाचक, पदार्थवाचक, भाववाचक, समूहवाचक। एग्जाम्पल इकट्ठे भी आएंगे, टुकड़ों में भी आएंगे। ये मेरे हाथ के एग्जाम्पल है, देखो। कॉमन पूरी जाति। जब मैं बॉय बोलता हूं तो ये क्या है? कॉमन। और जब मैं राम बोलता हूं तो ये क्या है? प्रॉपर। कॉमन मतलब जिससे पूरी जाति का पता चले, प्रॉपर मतलब जिससे केवल एक व्यक्ति, एक वस्तु, एक स्थान का पता चले। समझे अंतर कॉमन और प्रॉपर में? ठीक है, जब गर्ल बोला तो कॉमन और सीता बोला तो प्रॉपर। ऐसे ही काउ, डॉग, ये क्या हो गया? कॉमन। मटीरियल, हर वो चीज जिसको आप बनाओगे वो क्या है? मटीरियल। जैसे गोल्ड, इससे कुछ भी बन सकता है। गोल्ड पदार्थ है, आप इससे पायल, बिछिया कुछ भी बना सकते हो। सिल्वर, ये पदार्थ है, मटीरियल है, आप सिल्वर का ग्लास भी बना सकते हो, सिल्वर के इयररिंग्स भी बना सकते हो, ब्रेसलेट भी बना सकते हो। तो silver is just a material. Copper, wood, iron, ये सब क्या है? मटीरियल। I hope आपको कॉमन, मटीरियल, प्रॉपर समझ में आया। एब्स्ट्रैक्ट और कलेक्टिव मैं आपको पूरा दे रहा हूं, एकदम बढ़िया। वेट करो, ग-, सब आएगा, वेट करो, जिसको अभी दिक्कत जा रही है वेट करो, पूरा आएगा। क्लासिफिकेशन ऑफ Noun, पिछला वीडियो देख लो, जिसको दिक्कत है पिछला देख लो, वो डिटेल में है, उसी का शॉर्ट फॉर्म है, जिसने पढ़ा उसी के लिए है ये। क्लासिफिकेशन ऑफ Noun, Noun को अपन ने बांटा, मेरे साथ बोलो, मेरे साथ बोलो। सबसे पहले क्या देखा हमने? Noun की डेफिनेशन। इसके बाद क्या देखा? टाइप। कितने प्रकार देखे? पांच। अब सुनो, फिर से क्लासिफिकेशन होता है Noun का, अब किसके आधार पर? संख्या के आधार पर। जब संख्या के आधार पर Noun का क्लासिफिकेशन होता है तो Noun दो भागों में जाता है, एक होता है काउंटेबल और दूसरा होता है अनकाउंटेबल। काउंटेबल मतलब, काउंटेबल मतलब जिसे गिना जा सकता है। अब सुनो, गिन सकते हैं मतलब ये फिर दो भागों में बट जाएगा, एक हो जाएगा सिंगुलर और दूसरा हो जाएगा प्लूरल। अनकाउंटेबल, अनकाउंटेबल मतलब जिसको गिना ना जा सके। अब गिन ही नहीं सकते भाई तो प्लूरल कहां से बनेगा, ये केवल सिंगुलर फॉर्म में रहेगा। कौन? अनकाउंटेबल। बात समझे? डेफिनेशन, टाइप्स। अब फिर देखा हमने दो प्रकार, एक हो गया काउंटेबल और दूसरा हो गया अनकाउंटेबल। तो मैंने कहा ठीक है, काउंटेबल है तो उसका क्या बनेगा? Singular plural. देखो देखो कड़ी जुड़ते भी जा रही है, खुलते भी जा रही है। सबसे पहले मैंने क्या देखी? डेफिनेशन। फिर मैंने क्या देखा? टाइप्स। टाइप्स के आधार पर दो चला गया, काउंटेबल और अनकाउंटेबल। काउंटेबल बोलता है मैं दो भागों में जाऊंगा, एक बोलता है सिंगुलर और दूसरा बोलता है प्लूरल। तो अब मैं पढ़ूंगा क्या? Singular plural, एक वचन बहुवचन।
सिंगुलर से प्लूरल। बोलो हमारा नारा कहां से कहां? सिंगुलर से प्लूरल। ध्यान से देखना क्या लगाकर बनाया जाता है, कभी एस, कभी ई एस, कभी आई एस, कभी वी एस। याद रखना नियम, जब भी सिंगुलर से प्लूरल बनाना याद रखो क्या लगेगा, S, E S, I S, V S, ये लगाओ प्लूरल बनाओ। सब बताऊंगा, सब बताऊंगा, शांति रखो, शांति रखो, सब बताऊंगा। पहला नियम देखो एस, ज्यादातर संज्ञा में क्या करते हैं अपन, एस जोड़ देते, प्लूरल बना देते। ज्यादातर संज्ञा में बोलो एस लगाओ प्लूरल बनाओ, बोलो एस लगाओ प्लूरल बनाओ। एग्जाम्पल देखो ना भैया, एग्जाम्पल की तो लिए लाए इधर। एग्जाम्पल देखो, गर्ल, गर्ल का प्लूरल क्या हो जाएगा, गर्ल्स। बताओ एस लगाया प्लूरल बनाया। गर्ल्स की जगह अगर मैं बोलता डॉक्टर, बोलो क्या बोलता, D O C T O R doctor, तो डॉक्टर में भी क्या लगता, एस। बोलो एस लगाओ प्लूरल बनाओ। ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो, अगर मैंने बोला पेन, बोलो मैंने क्या बोला, पेन, तो पेन का भी प्लूरल क्या होगा, पी एन पेन, पेन का प्लूरल क्या हो जाएगा, पेन्स। अरे बोलो ना, अगर मैं बोलता हूं कैप, तो कैप का भी प्लूरल क्या हो जाएगा, कैप्स। एस लगाओ प्लूरल बनाओ। अब देखना दूसरा नियम, अब क्या लगाने की बात करूंगा, ई एस। बोलो अब क्या लगाने की बात करूंगा, ई एस। अगर संज्ञा का अंत, रटना मेरे साथ रटना, एस का कोई नियम नहीं है। ज्यादातर संज्ञा में क्या लगा दो, एस लगा दो, क्या बन जाएगा, प्लूरल। ई एस अगर लगाना है तो उसका नियम है, देखो संज्ञा का अंत किससे होना चाहिए, अगर संज्ञा का अंत S, S H, C H, ये तीन याद कर लो आप। बोलो S, S H, C H. आप अगर बोलते हो ना तो देखो उसमें जो एयर है वो रुक जा रही है, S, S H, C H रुक रही ना। बोलो एक्स, देखो ना एक्स आ रही ना, ओ जेड। इन शब्द से अगर अंत होता है तो क्या जोड़ के प्लूरल बनाया जाएगा, ई एस। देखो मैं तुमको एग्जाम्पल भी बताता हूं, तुम खुद बोलोगे हाँ इसमें हम ई एस जोड़ेंगे। बोलो बॉक्स का प्लूरल क्या होगा, बॉक्सेस, ई एस जोड़ा कि नहीं जोड़ा। कैच का प्लूरल क्या होगा, कैच का प्लूरल क्या होगा, कैचेस, ई एस जोड़ा कि नहीं जोड़ा। अगर मैं बोलूं क्लास, तो क्लास का भी प्लूरल क्या होगा, क्लासेस। आप बताओ आपने ई एस जोड़ा, अगर अंत किससे हो रहा, S, S H, S H से अंत कराऊं, B R U S H, brush, brush, brush का प्लूरल क्या होगा, ब्रशेस।
ओ से एंड कराऊं, ओ से एंड करा देता हूं। बोलो हीरो, हीरो का प्लूरल क्या होगा? हीरोज। बात समझे? एस का कोई नियम नहीं है, पर अगर संज्ञा का अंत किससे होता है, मेरे साथ याद कर लो, बोलो S, S H, C H, ये तीन शब्द याद हुए। इसके बाद तीन मैं ऐसे याद करा रहा हूं, बोलो एक्स ओ जेड, अगर इनसे अंत हो रहा है तो प्लूरल क्या लगा के बनेगा? ई एस। मेरे साथ बोलो, एस का नियम भी याद हुआ, ई एस का नियम भी याद हुआ। इसी के साथ हम आते हैं तीसरे नियम पे, जिसका नियम है I E S. I S का नियम देखो, हाँ हाँ, डेफिनेशन किया, टाइप्स किया, common material, proper abstract, collective, उसके बाद Singular plural, बिल्कुल सही। काउंटेबल का ही होगा, अनकाउंटेबल का कोई प्लूरल नहीं होगा, वो हमेशा सिंगुलर में रहेगा। एस का नियम हो गया, ई एस का हो गया, अब आए आई ई एस पे। बहुत सरल है। अगर संज्ञा का अंत, बोलो किसका अंत? संज्ञा का अंत, बोलो बोलो बोलो, अगर संज्ञा का अंत किससे हो? वाई से हो। ध्यान से सुनना, किससे हो? वाई से हो, और वाई के ठीक पहले ए ई आई ओ यू ना हो। पे अटेंशन, क्या बोला मैंने? इसको ध्यान से देखो, ना हो, क्या बोला? ना हो। संज्ञा का अंत किससे हो? वाई से हो, और ये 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 ए ई आई ओ यू, ये देखो, ये देखो, ये देखो, ए ई आई ओ यू, ये ना हो, ए ई आई ओ यू ना हो, तो वाई को हटाकर I S जोड़कर प्लूरल बनाया जाता है। नहीं समझे तो एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल देखो, देखो बेबी, बेबी का प्लूरल क्या होगा? बेबीज। पर अगर बेबी की जगह बॉय होता तो बॉय का प्लूरल बॉयज होता। बात समझो, बात समझो, यहां पे वाई के ठीक पहले देखो, मैं एरो लगा के बताता हूं, यहां पे वाई के ठीक पहले क्या है? बी। फिर से एरो लगाऊंगा मैं, यहां पे देखो, यहां पे वाई के पहले क्या है? ओ। यहां पे वाई के पहले बी था और यहां पे वाई के पहले क्या था? ओ। ये बी होने के कारण वाई को हटाया, वाई को हटाया और देखो क्या लगाया? आई ई एस। पर यहां पे वाई था इसलिए केवल क्या लगाया? एस। नियम समझ में आया? संज्ञा का अंत किससे हो? वाई से हो, और वाई के ठीक पहले ए ई आई ओ यू ना हो। जैसे लिखा लेडी, देखो वाई के पहले क्या आया? डी, तो इसका प्लूरल भी कैसे होगा? वाई को हटाओ, I S लगाओ, प्लूरल बनाओ। नियम समझ में आ गया? एस का भी, ई एस का भी, I S का भी, तीनों रिपीट कराऊं, अब भी करा रहा। एस का कोई नियम नहीं, एस लगाने का कोई नियम नहीं, ई एस लगाने का नियम है S, S H, C H, X, O, Z. बोलो एस और ई एस का नियम समझ में आया? अब I S का नियम देखो, केवल क्या है? वाई। अगर वाई है तो I S, खत्म। स्पीड से, स्पीड से, वाई है तो I S. Y के पहले अगर ए ई आई ओ यू है तो भैया मैंने बताया ना, वाई के पहले ए ई आई ओ यू है तो केवल एस जोड़ देना। जैसे बॉय का बॉयज, जैसे डे का डेज। अगर ये ना हो तो I S और ये हो तो केवल एस। जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ। वी एस का नियम देखो, नियम नंबर तीन आ रहा है, कौन सा? V E S. अगर संज्ञा का अंत किससे हो? एफ या एफ ई से हो, तो एफ या एफ ई को हटाओ और वी एस लगाओ और प्लूरल बनाओ। नहीं समझे? अरे देखो देखो, मैंने बोला लीफ, लीफ का अंत किससे हुआ? एफ से हुआ। प्लूरल बनाना है, प्लूरल बनाना है, हाँ तो बोलो एल ई ए, जैसा का वैसा, ये एफ को हटाओ और इसकी जगह क्या लगाओ? V E S. देखो लीफ का प्लूरल क्या होगा? लीव्स। हाँ एफ ई लगाऊं, एफ ई लगाता हूं तुम्हारी डिमांड पे, एफ ई लगाता हूं। चाकू को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? K N I F E, knife. अब बताओ इसका अंत किससे हुआ? एफ ई से हुआ, तो ये जो एफ ई है ना, एफ ई को हटाओ, एफ ई को हटाओ और देखो और देखो और देखो, के एन आई जैसा का वैसा, ये एफ ई हट जाएगा, इसकी जगह क्या लग जाएगा? V E S. तो नाइफ का प्लूरल क्या होगा? K N I V E S. F या एफ ई को हटाओ और वी एस लगाओ। अब बताओ तुमको एस भी समझ में आया, ई एस भी समझ में आया, I S भी समझ में आया, वी एस भी समझ में आ गया। अब हम Singular plural के बाद आगे चलते हैं Noun में अनकाउंटेबल। अरे ये ऐसे ही बता दिया, मेरे साथ बोलो अब भी याद हो जाएगा। वो संज्ञा जिसको गिना नहीं जा सकता उसे कहते हैं, उसे कहते अनकाउंटेबल, उसे कहते अनकाउंटेबल। गिन नहीं सकते तो बोलो अनकाउंटेबल। मुझे बताओ, मुझे बताओ, पानी को तुम गिन सकते हो? नहीं, तो कभी पानी का पानीज नहीं होगा, मतलब वाटर का वाटर्स नहीं होगा, हनी का हनीज, गोल्ड डस्ट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इसको गिना नहीं जा सकता। तो अनकाउंटेबल Noun देख लो, कैसे पता चलेगा सर अनकाउंटेबल है?
भैया बहुत ध्यान से सुनो, तुम मन से सवाल करना, मैं इसको अलग करके गिन सकता हूं क्या? तुम शहद को अलग करके गिन सकते हो? नहीं, सीधे बोलो अनकाउंटेबल। तुम ये स्याही को अलग करके गिन सकते हो? हाँ आ गया आ गया। शुगर को भी नहीं गिन सकते, वाटर को भी नहीं गिन सकते। शांति रखो, बहुत सारे एग्जाम्पल लेके आऊंगा अनकाउंटेबल के भी, तुम खुद खुश हो जाओगे। अब सुनना, अब सुनना, ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से सुनना। मैंने क्या क्या कंप्लीट किया। सबसे पहले मैं गया Noun में। Noun में मैंने क्या कंप्लीट कराई आपको देखते से ही, definition, name of a person, place, things, feeling are called noun. वो शब्द जिससे किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, जाति, पदार्थ का पता चले, संज्ञा। डेफिनेशन के बाद मैंने क्या कराया, types, common, material, proper, abstract, collective, सबके एग्जाम्पल दे दूंगा। टाइप्स के बाद फिर मैंने क्या कराया, Singular plural, बोलो इतना कराया। अब मेरे को Noun को देखते से ही क्या पता चलता है, apostrophe s, और एक चीज पता चलती है जिसका नाम है gender. Gender मतलब स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, उन सबको बोलते हैं gender. Noun के ही gender होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं देख लो, चार, मस्क्यूलाइन, फेमिनाइन, कॉमन, न्यूट्रल। आगे आएगा, डिटेल में आएगा, देख लो। वो शब्द जिससे पुरुष का पता चले वो मस्क्यूलाइन, बॉय लड़का आ रहा दिमाग में, किंग लड़का आ रहा दिमाग में, डॉग मेल gender आ रहा दिमाग में, बैल मेल gender आ रहा दिमाग में। अब देखो गर्ल नारी हो गई कि नहीं हो गई, समझे बात को समझे। क्वीन नारी हो गई कि नहीं। बिच, डॉग मतलब मेल, बिच मतलब वही कुत्ता कुत्ती, बुल काउ बैल गाय। अब सुनना, कॉमन, कॉमन मतलब इसको देख के आप बता ही नहीं सकते लड़का या लड़की, ना ना ना, आप समझो मेरी बात समझो, लड़का या लड़की मतलब मैंने बोला टीचर, तो बताओ तुम बता सकते हो ये मास्टर है कि मास्टर नहीं है? नहीं बता सकते। टीचर मतलब कॉमन। स्टूडेंट मैंने बोला लड़की है कि लड़का है, नहीं बता सकते। डॉक्टर कोई भी हो सकता है। अरे समझो बात को। हुआ मस्क्यूलाइन फेमिनाइन, मस्क्यूलाइन से कौन दिखेगा? पुरुष। फेमिनाइन से कौन दिखेगी? स्त्री। और कॉमन में कौन दिखेगा? पुरुष भी आ सकता है, स्त्री भी आ सकती। निर्जीव मतलब न्यूट्रल, हिंदी में निर्जीव, इंग्लिश में कौन सा gender? न्यूट्रल। फैन, टेबल, बताओ ये पंखे का कोई gender है? टेबल का कोई gender है? चेयर का gender है? पेन का gender है? बुक का gender है? मैंने तुमको मर्यादा से पूरे gender पढ़ाए। बोलो gender कितने प्रकार का होता? चार, masculine, feminine, common, neutral. Masculine से कौन दिखता? पुरुष, जैसे बॉय। फेमिनाइन से कौन दिखती? नारी, जैसे गर्ल। कॉमन से कौन दिखता? दोनों, जैसे स्टूडेंट। न्यूट्रल से कौन दिखता? वस्तु, जैसे पेन या फैन।
हो गया, gender भी कंप्लीट हो गया। अब हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, जिसका नाम है apostrophe, apostrophe s. Apostrophe s मतलब ये, apostrophe s मतलब ये। किसकी बात कर रहा हूं मैं जब apostrophe s बोलूंगा तो इसकी। ये होता है apostrophe s. क्या होता है बताऊंगा ना, बताऊंगा, अभी तो शुरू किया। सुनो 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 सुनो, जब भी अधिकार बताना हो तो संज्ञा के बाद क्या लगाया जाता है? Apostrophe s. ध्यान से सुनना आप, ये अपोस्ट्रोफी है और ये एस है, दोनों को अलग अलग करके देख लो। बोलो ये क्या है? अपोस्ट्रोफी, और ये क्या है? एस। जब भी आपको क्या बताना हो अधिकार, तो संज्ञा के बाद क्या लगा दो? Apostrophe s. जैसे यहां पे किसका घर है? राम का घर है। राम को अधिकार बताना है घर पे, तो बोलेंगे राम्स हाउस। देखो राम के बाद क्या लगा दिया? Apostrophe s. मेरे साथ बोलो ना यार, अब भी याद होगा। बोलो अधिकार हो बताना, अधिकार हो बताना तो apostrophe s ही लगाना। क्या बताना? अधिकार हो बताना तो apostrophe s ही लगाना। सीता के पिता, सीता का अधिकार है, किसके पिता? सीता के पिता। तो देखो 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 देखो, सीता के बाद भी लग गया apostrophe s. Apostrophe s लगाओ, अधिकार बताओ, फिर चलो आगे, फिर चलो आगे। नियम समझ में आया ना? शाबाश। नियम क्या है बोलते, अभी नियम नहीं पढ़ाया, अब नियम पढ़ा रहा हूं, सुनना। पहला नियम apostrophe s लगाने का, एक वचन के बाद पूरा, राम्स वाइफ राम्स बुक, पूरा लगा। अगर एक से ज्यादा लोग का अधिकार बताना हो, पहला नियम है, अगर एक व्यक्ति है apostrophe s लगा दो, कोई दिक्कत नहीं। दूसरा नियम क्या बोलता है, किससे ज्यादा, एक से ज्यादा लोग का क्या बताना है, अधिकार, तो केवल किसके बाद, लास्ट वाले व्यक्ति के बाद। जैसे यहां पे देखो, ये दुकान है, ये दुकान किसकी है, तो बोले राम और श्याम दोनों की है। अरे वाह, बोले जॉइंट है, भाई भाई हैं, ठीक है। मैंने कहा दोनों का अधिकार है, दोनों का अधिकार है, तो बोले दोनों के बाद लगा दूं apostrophe s. मैंने कहा नहीं, जब एक से अधिक व्यक्ति है तो apostrophe s ध्यान से देख लो, केवल किसके बाद लगेगा, लास्ट वाले के बाद लगेगा। अगर पहले वाले के बाद लगाया तो क्या हो गया, गलत। नियम समझ में आया? दूसरा, एक व्यक्ति है तो कोई दिक्कत नहीं, लगा दो, पर एक से ज्यादा व्यक्ति है तो केवल किसके बाद, लास्ट वाले के बाद, सबके बाद नहीं लगाना, नहीं तो क्या हो जाएगी, एरर।
गलती समझे? नियम है ये, ध्यान रखना। अधिकार बिल्कुल दोनों का जाएगा। ये दुकान ना राम बोल सकता है ना श्याम बोल सकता है। राम भी बोलेगा मेरी है, श्याम भी बोलेगा मेरी है। ये घर सीता और राधा दोनों बोलेगी, सीता ऐसा नहीं बोल सकती मेरी है, राधा ऐसा नहीं बोल सकती मेरी है, दोनों बोलेंगे। समझे बात को? ये नियम टू। नियम थ्री, ये बड़ा खतरनाक नियम है। संज्ञा का अंत किससे होता है? एस। तो आपको केवल क्या लगाना है? अपोस्ट्रोफी मार्क लगाना है, फिर आपको एस लगाने की जरूरत नहीं। अगर संज्ञा का अंत किससे होता है? एस से होता है, तो आपको अधिकार केवल किससे बताना है? अपोस्ट्रोफी मार्क से बताना है, एस लगाने की कोई जरूरत नहीं। देखो अगर संज्ञा का अंत किससे होता है? एस से होता है, तो केवल क्या लगाना है? एस। अब देखो ये किसका कॉलेज है? Boys college. एक लड़के का कॉलेज है क्या? सबका कॉलेज है, तो केवल क्या लगेगा? मार्क लगेगा। समझे बात को? क्योंकि अंत किससे हो रहा? एस से हो रहा। रूम किसका है? गर्ल्स का है। देखो अंत किससे हो रहा? एस से हो रहा, तो केवल मार्क लग रहा, इसके बाद एस लगाने की कोई जरूरत नहीं। अगर लगा दिया तो एरर हो जाएगी, अगर लगा दिया तो क्या हो जाएगी? एरर। नहीं लगाया तो सही है। देखो देखो देखो, एक बॉय का रूम है, पूरा लगाओ, कोई दिक्कत नहीं। बहुत सारे लड़कों का रूम है बॉयज, तो फिर केवल मार्क लगेगा, फिर अपोस्ट्रोफी के बाद एस लगाने की जरूरत नहीं, केवल अपोस्ट्रोफी का मार्क लगेगा। एक वचन है या अंत एस से नहीं हो रहा है तो मार्क भी लगेगा और एस भी लगेगा। पर अगर अंत, जैसे मैंने बोला ना, बॉस का ऑर्डर है, अब बॉस है, देखो कौन है बॉस, ये बताओ बॉस में ऑलरेडी अंत किससे हो रहा? एस से हो रहा। इसका अधिकार बताना है ना, तो केवल अपोस्ट्रोफी का मार्क लगाना, इसके बाद फिर से एस मत लगा देना, नहीं तो क्या हो जाएगी? एरर। हाँ ये नियम है। अगर संज्ञा का अंत किससे होता है? एस से होता है, तो केवल मार्क लगेगा, एस लगाने की जरूरत नहीं, उसको बोलते हैं अपोस्ट्रोफी का मार्क। अगला नियम सुनो, चौथा नियम। तीन नियम रिवाइज कराऊं, तीन नियम, अरे ऐसी हो जाएगा। एक वचन है तो पूरा पूरा, एक से ज्यादा लोग हैं राम एंड श्याम, तो केवल किसके बाद लगेगा अपोस्ट्रोफी? दूसरे वाले के बाद। तीसरा नियम ऐसे ही बता दे रहा हूं, सुन लो। अगर अंत किससे होता? एस से, तो केवल ये अपोस्ट्रोफी लगाना, इसके बाद फिर से एस लगाने की जरूरत नहीं। चौथा नियम सुनो, सजीव का अधिकार होता है। किसका? सजीव का। क्या होता है? अधिकार। निर्जीव का नहीं। सजीव मतलब जो जीवित है वो बोलेगा मेरा घर, मेरा, मेरा द्वार, मेरे बच्चे, मेरी बीबी बोलेगा। निर्जीव आप बताओ घर बोलेगा मेरा मालिक? नहीं बोलेगा, नहीं बोलेगा, नहीं बोलेगा। मैं बोलूंगा मेरा टेबल, टेबल बोलेगा क्या कि मेरा मालिक? नहीं ना। तो ये निर्जीव के बाद apostrophe s लगाना पूरी तरह से गलत है, गलत है, गलत है। जैसे टेबल्स का लेग गलत, कार्स कलर अरे हट गलत, चेयर्स हैंडल अरे हट गलत। क्यों क्यों क्यों? निर्जीव है ना बाबू, निर्जीव है तो कैसे अधिकार बताऊं? मैं बताता हूं, मैं बताता हूं। टेबल्स लेग बोलने की अपेक्षा क्या बोलो? Leg of tailor, table sorry, <laughs> colour of car, cars colour नहीं, क्या बोला जाएगा? Colour of car. Handle of chair, chairs handle नहीं, क्या बोला जाएगा? Handle of chair. परंतु कुछ जगह apostrophe s लगता है, ये याद रखना। अगर समय की बात है, समय का अधिकार होता है, समय के बाद apostrophe s लगाओ, कोई दिक्कत नहीं। दो दिन का काम है, टू डेज वर्क, आ हा हा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया जाएगा, बहुत ध्यान से देखिएगा। देखो देखो देखो, ये फोकस करो और ये फोकस करो। यहां पर वन सिंगुलर था, देखो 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 देखो, यहां पर ये जो वन था वो क्या था? सिंगुलर, तो डे आया, मार्क भी लगा, और देखो और देखो एस भी लगा, पर यहाँ पे टू था इसलिए ये हो गया प्लूरल। प्लूरल है तो केवल मार्क आएगा, इसके बाद एस लगाने की जरूरत नहीं। फिर से देख लो, फिर से देख लो, जिसको नहीं आया फिर से देखो, यहाँ पे फोकस करो, ये देखो ये देखो ये देखो, थ्री, थ्री मतलब प्लूरल, तो थ्री के बाद क्या लिखा मैंने? मंथ्स, और देखो अंत एस से हो रहा ना, तो केवल मार्क लगेगा। यहां पे फोकस कर लो, आप समझ जाओगे। अंत एस से हो रहा, केवल मार्क लगेगा। देखो वन आवर सिंगुलर है तो मार्क भी लगा और एस भी लगा, पर वहीं वन से ज्यादा होता, अगर ये वन की जगह टू आ जाता तो टू our नहीं होगा, टू के बाद आवर की जगह क्या जाएगा? आवर्स, और फिर केवल क्या आएगा? अपोस्ट्रॉफी का मार्क आएगा, इसके बाद ये एस नहीं लगेगा। I hope आपको ये वाला नियम भी समझ में आ गया, आ गया। प्राकृतिक चीजों के बाद भी apostrophe s लगता है, जैसे सन, मून, गंगा, हेल, ये इन सब के बाद में लगता है। यहां पर मेरे को जितना पढ़ाना था, मेरा टॉपिक यहां पे होता है क्लियर। क्विक रिवीजन करेंगे, जल्दी से बोलो। 1.0 में हमने क्या देखा? Noun. 1.1 में हमने उसकी क्या देखी? डेफिनेशन। Noun देखते से ही आना चाहिए, जैसे मेरे को आ रहा है ऐसे आपको आना चाहिए, तो समझना आपको Noun बना।
एक चीज और बताऊंगा इसके रूल्स, डेफिनेशन, डेफिनेशन के बाद क्या बोलना चाहिए आपको, इसका टाइप्स पता होना चाहिए, टाइप्स पता चल गया, फिर आपको पता होना चाहिए singular plural, S E S I S V E S, singular plural पता चल गया। फिर आपको पता होना चाहिए gender, masculine feminine common neutral. <laughs> फिर आपको पता होना चाहिए apostrophe s की एक वचन है तो पूरा लगेगा, बहुवचन है और अंत एस से हो रहा तो केवल मार्क लगेगा, दो लोग हैं तो लास्ट वाले के बाद लगेगा, सजीव के बाद लगता, निर्जीव के बाद नहीं लगता, पर समय के बाद लगेगा, प्राकृतिक चीजों के बाद लगेगा, ठीक है। अब एग्जाम्पल देख लो जल्दी जल्दी, ये I am not going to complete this entirely, I am just going to teach it superficially. मेरे काम काम की बात तो हो गई, मेरे को जितना बताना था उतना मैंने बता दिया, ये भी मेरे को थर्टी मिनट्स तक के लेके जाना पड़ा। मैं और कोशिश कर रहा था कम से कम में हो, पर इतने टाइम में आपको पूरा मैंने रिवाइज कराया। एक और वीडियो बना रहा हूँ Noun पे, वो Complete Noun हो जाएगा। अगले वीडियो में केवल रूल्स बताऊंगा। क्या बताऊंगा? केवल रूल्स, उसी के ग्लिम्स बता के जाऊंगा यहाँ पे। देखो अब कॉमन मतलब पूरी जाति का पता चलेगा। जब मैं कार बोल रहा हूं तो कॉमन, और जब पेप्सी कोला बोल रहा हूं एक निश्चित कंपनी है तो, तो प्रॉपर। मैन तो कॉमन, राम तो proper, laptop, tree, women, food, देख लो देख लो देख लो, कॉमन। कैट है, टॉम है, टॉम एक है तो प्रॉपर, ठीक है। टी कॉमन, ठीक है, mouse common, okay. Common noun, proper noun, जिससे सबका पता चले वो कॉमन, जिससे एक का पता चले वो प्रॉपर। जैसे सिडनी एक ही है, अटलांटिक ओशन एक ही है तो प्रॉपर। जैसे मैंने प्लानेट बोला तो कॉमन, पर अगर मैं मर्क्यूरी बोलता हूं तो स्पेसिफिक नाम ले रहा हूं तो मर्क्यूरी एक ही है तो क्या हो जाएगा? प्रॉपर। समझ गए? सबका पता चला तो कॉमन, एक का पता चला तो प्रॉपर। 90 एग्जाम्पल है कलेक्टिव Noun के। I am very grateful to lesson for English, इनके तरफ से लाया, ये मैंने मेहनत नहीं की, वेरी ऑनेस्टली मैं आपको ये बात बता रहा हूँ, ये मेहनत दूसरे लोगों की है, भगवान की दया से मेरे को फायदा हो रहा है, आप देख लो, मैं उनको बराबर क्रेडिट भी दे रहा हूँ। बेल ऑफ कॉटन, यहाँ पे कॉटन मतलब कपास, कपास का पूरा क्या है? झुंड, तो ये कलेक्शन हो गया, कपास की बल्ली, समझ गए? बेल मतलब बहुत सारे। फ्लीट ऑफ शिप्स मतलब जहाजों का बहुत ज्यादा समूह है। फॉरेस्ट ऑफ ट्री बहुत ज्यादा ट्री है। गैगल ऑफ गीस, समझ जाओ इसको, ब्रेड, फ्रूट, गन, इन सबका क्या बना दिया उसने? कलेक्शन। गैलेक्सी ऑफ स्टार्स यानी तारों का समूह, इसको ऐसे ही पढ़ लो, क्या करो, पढ़ लो, समझ जाओ ये क्या करके आ रहा है, बहुत सारे लोगों को एक साथ लेके आ रहा है। बहुत सारी मछली है तो हॉल ऑफ फिश, बहुत सारी बेकार बात है तो heap of rubbish, buses, cattle, ये सब बता रहा है। इसका मतलब वो बोल रहा है चाबी का गुच्छा है, बहुत सारी चाबी एक साथ आ रही है तो क्या बोला जाएगा? Bunch of keys. Library of books, किताब की किताब।
रेजिमेंट ऑफ सोल्जर, टुकड़ी है सोल्जर की, स्कूल ऑफ वेल्स, बहुत सारी वेल्स है, party of friends, choir of singer, chorus वगैरह जो होता है, क्लास वगैरह जो होता है, क्लाउड जो होता है, ये सब चीज़ जो है ये आपको बता रही है कलेक्शन। इसमें आप जब भी देखोगे आपको एक से ज़्यादा लोग दिखेंगे, खत्म। ये होता है कलेक्टिव Noun. जैसे स्टाफ का मतलब ही होता कलेक्शन, हार्वेस्ट का मतलब ही होता बहुत सारा, समझ गए। ये देख लो बंच वगैरह ये वगैरह, ये सब जो रहता, बोलते हैं ना स्क्वाड। मेरे को पबजी की याद आ गई, जब पबजी खेलते हैं तो उसमें बोलते हैं ना हमारा स्क्वाड है, तो स्क्वाड का मतलब ही होता हमारे लोगों का झुंड, स्क्वाड ऑफ सोल्जर यानी सिपाहियों का एक दल। डिस्काम डिस्काम, मजा आ गया, वेरी नाइस। ठीक है, आ, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। अब देखो यहाँ पे भी कलेक्शन है, एन आर्मी ऑफ आंट्स, ये जो, अ, चींटी है, चींटी का पूरी सेना की बात कर रही है, एक बहुत सारी चींटी है ना इसमें, एक थोड़ी है। हर्ड ऑफ बफेलोज, देख लो ओ से अंत था तो प्लूरल क्या लगाया, ई एस लगाया, और इसका मतलब ही होता हर्ड मतलब ही झुंड, झुंड में जा रहे, गाय का, बैल का, हिरन का, इनका सबका झुंड है तो उसको बोलते हैं डियर कैटल। ये हो रहा है, इससे देख लो आप, शेर का झुंड है तो क्या बोलते हैं, प्राइड ऑफ लियोन्स। देख लो, देख लो, देख लो, ये सब क्या कर रहा है, कलेक्शन को बता रहा है जिसमें एक से ज्यादा Noun आ रहे हैं। आर्मी जो बोलते हैं ना, कोरस में बात चल रही है, को, कोरस में गैंग ऑफ थीफ बोलते हैं ना, हम गैंग में काम करते हैं, गैंग मतलब भी एक से ज़्यादा, टीम मतलब भी एक से ज़्यादा, पैक मतलब भी ज़्यादा, पैनल मतलब भी ज़्यादा, एनिमल में भी देख लो, अभी बताया वही वाली बात है। ये सबका क्या चल रहा है, कलेक्शन। आप कुछ मत करना, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके जाना ताकि आपको पता रहे। ये एक्सट्रीम लेवल की बात है, ये just for your revision I am telling, otherwise इतना सब पढ़ने की जरूरत नहीं है, पर फिर भी आपको पता होना चाहिए कि कलेक्शन कैसा रहता है। तो देख लो ऐसा रहता है। काम की बात आई, एब्स्ट्रैक्ट Noun, मैंने आपको एब्स्ट्रैक्ट Noun नहीं पढ़ा है ना। अब देखो एब्स्ट्रैक्ट Noun मतलब कौन सी संज्ञा, भाववाचक संज्ञा। देखो डिसऑनेस्टी, पेन मतलब दर्द, डाइवोर्स, ड्रीम, एविल, फेलियर, इन सबसे एक भावना का जन्म हो रहा है। जैसे बोलते हैं ना पेशेंस मतलब शांति की भावना, पीस मतलब एकदम शांत, समझे बात को। लोनलीनेस मतलब अकेलापन, भावना दिख रही ना, जरूरत, नींद, झपकी, एक भावना है ना कि सोने की भावना, इसकी भावना, प्लेजर, पावर्टी, ये सब देखो आपको भावना दिखेगी। प्लेजर मतलब खुशी, पावर्टी मतलब, प्लेजर मतलब खुशी, पावर्टी मतलब गरीबी, गरीबी, पावर्टी मतलब गरीबी, लग्जरी, फियर, ये सब क्या बता रही है, भावना।
भावना, भावना। रियल मतलब सही, रियलिटी मतलब सत्यता, ये भावना है। काइंडनेस, लाफ्टर, लॉ, ये सब क्या आ रहा? भावना। हैप्पी मतलब खुश, ये गुण हुआ। हैप्पीनेस मतलब खुशी की भावना, ये क्या हुआ? ये क्या हुआ? ये भावना हुआ। फिक्शन बोलते ना, फिक्शन है, हॉरर है, हॉरर मतलब ही होता है डर, फ्रीडम मतलब ही होता है आजादी, बोलो आजादी, बोलो आजादी, ऐसा है भैया। Abstract noun is a thing, definition देखना एब्स्ट्रैक्ट Noun की, आप जिसको देख भी नहीं सकते, टच भी नहीं कर सकते, समझ जाना, जिसको देख भी नहीं सकते, टच भी नहीं कर सकते, वो क्या है? Abstract noun. फ्रेंडशिप को टच कर सकते, हैप्पीनेस को टच कर सकते नहीं, तो ये कौन सा noun? Abstract noun, abstract noun, abstract noun. Material का एग्जाम्पल है gold, juice, gate, door, floor, wood, iron, ये सब किसका एग्जाम्पल है? मटीरियल, जिससे कोई चीज बनेगी। मटीरियल Noun, देखो देखो देखो, chair is made of wood, तो ये वुड क्या हुआ? मटीरियल। कप किससे बना? गोल्ड, तो गोल्ड क्या हुआ? मटीरियल। यहाँ पे सीमेंट क्या हुआ? मटीरियल। मटीरियल Noun का फिर एग्जाम्पल लेके आया, ग्लास, वीट, गोल्ड, कोल, ये सब जिससे कोई चीज बनेगी वो क्या है? मटीरियल। Singular plural मैंने आपको पढ़ाया, वो देख लो, अलग से जो चलता है, अलग से जिसका कोई नियम नहीं। चाइल्ड का चिल्ड्रन, कई लोग चिल्ड्रंस बोलते, पूरी तरह से गलत है, देख लो, चाइल्ड का children, deer deer, fish fish, इनका भी कभी प्लूरल नहीं होता। Foot feet, goose geese, knife knives, ये तो देखो नियम से चल रहा है। देखो देखो देखो, एफ ई था तो वी एस आया, आया कि नहीं आया, आया कि नहीं आया। फिर देखो फिर देखो फिर देखो फिर देखो, एफ था तो एफ को हटा के वी एस लगाया। याद रखना फिर ये person, people, ship, teeth, wife, wives, देख लो ऐसा है। अब देखो ये उसने खुद ही बताया, इसने खुद से मेरे को पूरा लाके दिया, बोले लो सर पढ़ाओ मैं आपको देता हूँ। देखो एस लगाओ प्लूरल बनाओ, एस लगाओ प्लूरल बनाओ। देखो ये भी बता रहा है S, S H, C H, X, O नहीं लाया इसने, और जेड बोल दिया, इसमें ओ भी है, आगे ला सकता है। बस, बसेस, देखो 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 सब में लाया उसने, देखो लाया। अब देखो एफ और एफ ई है तो देखो वो वी एस ला रहा, ला रहा, ला रहा। एक्सेप्शन है रूफ का रूफ, क्लीफ का क्लीफ, ये भी याद रखना, एक्सेप्शन भी पूछ लेता है। मैंने वो वाले वीडियो में एक्सेप्शन कराया, आप देख लेना। फिर देख लो day days, key keys, boy boys, guy guys, donkey donkeys, S E S I S वाला नियम नहीं है ये। वाई के पहले ए ई आई ओ यू है तो केवल क्या लगेगा? एस। अगर कुछ और है तो वाई को हटाओ और I S लगाओ, वाई को हटाओ I S लगाओ। यह भी बताया, यह अलग चलने वाला नियम है। ई एस वाला देखो उसने फिर लाया, वो ओ बोल दिया था ना उसने, तो लेके आया वो E S, E S, E S. ध्यान रखना दो बार ओ आता है या दो बार क्या आते हैं, ओ के पहले वॉवल आते हैं, तो केवल क्या लगता है? एस। जैसे देखो double O, O I O E O E, मतलब ओ और उसके ठीक पहले भी क्या आ गया, एक vowel, A E I O U, तो केवल क्या एस लगता है। समझे बात को? डबल ओ दिख गया तो केवल क्या लगेगा, एस, और अगर कुछ और आया तो E S. No change, no change, इनका कभी प्लूरल नहीं होगा। शिप का शिप रहेगा, डियर का डियर, फिश का फिश, सीरीज का सीरीज। समझे बात को? अब देख लो ना भैया, अब मैं ही थक गया पढ़ा पढ़ा के इतना पूरा। Person, people, foot, feet, tooth, tit, same same चीज आ रही है, आप देख लो। मेरी गुजारिश है आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो खटैक से, ताकि आपको पता चल जाए कहाँ पे क्या होता है। कुछ नहीं समझ में आए तो कमेंट करो, कमेंट करो, कमेंट, कमेंट खुला है, खुला है, खुला है, भेजो भेजो भेजो। ये वही है, मैन वुमन पर्सन पर्सन, हट हट हट, हो गया हो गया। ये मस्क्यूलाइन फेमिनाइन ध्यान से देख लो, please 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 concentrate, ध्यान से देखना। हंटर हंट्रेस, शिकारी शिकारनी, याद रखना। टेम्पटर टेम्पट्रेस, जो, अ, डिग्री लेके आता है ना उसको बोलते हैं टेम्पटर, और यहाँ पे बोलते हैं टेम्पट्रेस। मास्टर मिस्ट्रेस, मास्टर मतलब मालिक, मिस्ट्रेस मतलब मालकिन, मस्क्यूलाइन फेमिनाइन। बाघ बागिन, टाइगर टिग्रेस, ड्यूक डचेस, ये ड्यूक इसको बोलते हैं, समझ जाओ, और डचेस। उसके बाद इंचेंटर गाने वाला, इंचेंट्रेस गाने वाली, वही जो, अ, बार वगैरह में, क्लब वगैरह में गाता है उसको बोलते हैं, चैन, बोलते हैं ना चैंटर मतलब कोरस में जो गाता है। हीरो हीरोइन, हीरो हीरोइन, सुल्तान सुल्ताना, कजार कजारीना, जैसे वो बोलते हैं ना अपन, अ, कैसे बताऊं मैं, राम सीता जैसे है वैसा है। जैक एंड जिल, बिल्कुल सही, Jack and Jill. Man servant maid servant, masculine feminine, बकरा बकरी, ही गोट शी गोट। अब ये देखो कॉक हेन, कॉक मतलब मुर्गा, हेन मतलब मुर्गी। बुल काफ काउ काफ, बछड़ा बछड़ा मतलब गाय का या तो, अ, बैल होगा या तो गाय होगी। जैसे गाय बोलते हैं ना बछिया बछड़ा, तो अगर बछड़ा बोलना है तो बुल और बछिया बोलना है तो काउ, काफ जैसा का वैसा। Grandfather grandmother, landlord landlady, milkman दूध वाला दूध वाली, मोर मोरनी, जेंट जेंटेस, काउंट काउंटेस, ये सब हो गया। Father mother son daughter brother sister, man woman, shepherd shepherdess, ये देख लो, देख लो, dog bitch, cow bull, drone bee, ये देख लो आप जो मैं बता रहा हूँ। Gentleman lady, count countess, husband wife, lord lady, ये वही वाली बात है जिसमें आपको पता चलेगा। ये याद रखना, मॉन्क नन साधु साध्वी, monk nun, sir madam uncle aunty, nephew niece, nephew मतलब भांजा, नीस मतलब भतीजी या भांजी, विजार्ड विच, प्रीस्ट प्रीस्टेस पुजारी पुजारनी, ये भी देख लो, होस्ट होस्टेस, पीडीएफ, हाँ पीडीएफ बोल रहा हूँ, सॉरी, स्क्रीनशॉट, स्क्रीनशॉट, स्क्रीनशॉट पढ़ाया वाला है, स्क्रीनशॉट ले लो। Masculine, feminine, neutral, boy, girl, car, masculine, feminine, neutral, देख लो, सरल है, सरल है, सरल है, बहुत सरल है, बहुत सरल है। कॉमन बता रहा है ये, कॉमन, कैट, टीचर, कैट मतलब बिल्ला बिल्ली, नहीं पता, he cat, she cat, teacher, bird, fish, enemy, infant, बताओ ये सब कॉमन है ना, इनको देख के आप बता सकते हो। आपका सर्वेंट आदमी औरत है, नहीं पता, ऑर्फन कौन है, अना, मतलब लड़का है लड़की है, बेबी लड़का है लड़की है, चाइल्ड बच्चा है बच्ची है, फ्रेंड लड़का है लड़की है, कैंडिडेट लड़का है लड़की है, नहीं पता तो बोलो कॉमन, कॉमन, कॉमन हो गया। Singular plural, apostrophe s, अब भी मैंने आपको बताया नियम, देखो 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 वही है, अगर एस से अंत हो रहा है, देखो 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 नियम देखो, थोड़ा सा पांच मिनट और रुक जाओ प्लीज, पांच मिनट रुक जाओ, फोर्टी फाइव पे पक्का खत्म, रुक जाओ ना आज के दिन। देखो एस था तो केवल, नहीं नहीं गलत है, गलत है, गलत है बॉस, ये आगे बताएगा, आगे बताएगा कि ऐसा नहीं होना चाहिए, उसमें केवल ये लगता है। Names ending in S, James dog is hungry, James dog is hungry, both forms are correct. कई मॉडर्न इंग्लिश में दोनों फॉर्म को करेक्ट माना जाता है, but I prefer this one. अगर अंत एस से होता है तो केवल मार्क लगाओ, एस लगाने की जरूरत नहीं। अब देखो, और ये only apostrophe, two joint convert are the same car, two joint और डिफरेंट कार। बात समझो, बात समझो, दो लोग हैं, आप कुछ मत करो, लास्ट वाले के बाद लगाओ, दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, भरोसा रखो जो बोल रहा हूं बिल्कुल सही है। इसने खुद लाया, प्लूरल Noun अगर एंड करता है एस से तो केवल मार्क लगा रहा है, देखो मार्क लगा रहा कि नहीं लगा रहा, फिर यहां पे एस क्यों नहीं लगा रहा, समझे बात को। Not ending with S तो उसमें मार्क भी लगेगा और एस भी लगेगा, वही वाला नियम है जो आपको पढ़ाया। अगर बहुवचन है और अंत एस से हो रहा तो केवल मार्क लगेगा। Name ending in S, S से हो रहा तो केवल क्या लगेगा, मार्क। एस से हो रहा तो केवल क्या लगेगा, मार्क। खत्म। नियम है, सुनना आप, ये नया वीडियो है, वहां से बताऊंगा मैं। ये आ रहा है रूल्स, रूल्स देखना। ये रूल क्या, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पूरे रूल लेके आ रहा हूं। I am coming with my next video, जिसका टाइटल रहेगा ओनली रूल्स फॉर Noun. क्या रहेगा, रूल्स फॉर Noun. ये जो Noun आपने पढ़ा है, मस्कुलाइन, फेमिनाइन, कॉमन, न्यूट्रल, जितना भी पढ़ा है, इसके अपन क्या करने वाले हैं, आगे रूल्स करने वाले हैं। ये लेके आ रहा मैं आगे के रूल्स। We hope आपको हमारा ये सब कुछ पसंद आया होगा, इसको आप प्लीज शेयर कीजिए। Thank you very much. मेरी इच्छा और है, अगर आप वेट करो ना, दो मिनट का टाइम दो, मैं और एक चीज़ बता रहा हूँ।
नहीं? हाँ तो ठीक है, आज की क्लास यहाँ पे होती है समाप्त। Tata, bye bye, see you, thank you very much, keep supporting, keep sharing, study with Sumit.